नमस्कार दोस्तों, jaya kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम आए हैं फिर एक न्यू रेसिपी लेके। आज का रेसिपी है काचा केले और काचा पपीता की एक रेसिपी बनाएँगे। तो खाने में बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी भी लगता है। तो हम कैसे करके बनाते हैं वही आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए देखते रहिए, मेरा वीडियो के साथ बने रहिए। हम अपना रेसिपी शुरू करते हैं, तो चलिए देखते रहिए।
तो यहाँ पे हम ले लिए हैं पपीता। पपीता को काट लेंगे। कच्चा पपीता और कच्चे केले की आज हम सब्जी बनाएँगे। तो पपीता हम काट के छील लिए हैं, अभी हम छील रहे हैं केला कच्चा वाला। देखिए हमार मेरा सब कुछ छीलना हो गया। ऐसे हम लंबाई में काट लेंगे कच्चा केले और पपीता को। ये रेसिपी खाने में बहुत अच्छा लगता है, सब्जी ऐसे मिलाकर बहुत हेल्दी भी है। देखिए हम सबको लंबाई लंबाई करके काट लेंगे। साथ में हम दो ठो आलू भी मिला देंगे। आप लोग नहीं भी मिला सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे मिला रहे हैं। तो कटना हो गया मेरा, अभी इसको हम धो लेंगे। धो भी लिए हम, अभी इसको बनाने का प्रोसेस में जाएँगे। तो बनाने के लिए हम कढ़ाई में ले लिए सरसों तेल। तेल में हम एक ठो सूखा मिर्च दे दिए हैं, आप लोग अपना पसंद से झाल दीजिएगा। हम एक ठो ऐसे सूखा मिर्च को भूंज ले रहे हैं। तो मिर्ची भी मेरा भुंजा गया है। अभी हम इसमें दे देंगे धोया हुआ कच्चे केले और पपीता और आलू जो धो के हम सब्जी रखे थे उसको हम इसमें डाल दिए। डाल के इसके, इसके बाद इसको इसमें थोड़ा सा नमक देंगे, स्वाद अनुसार नमक देंगे और देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इसको हम मिला के अच्छा से भूंज लेंगे। इसको मिला लिए, मिला ले रहे हैं हम। मिला के उसके बाद इसको ढक देंगे। ढकने से मेरा सब्जी भी कुक हो जाएगा और भुंजा भी जाएगा, इसीलिए हम इसको ढक के भूंजेंगे और कुक भी होगा। तो जब तक भुंजा रहा तब तक हम मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला के लिए हम ले लिए हैं यहाँ पे एक तो गरम कढ़ाई में एक तो तेज़पत्ता जो तोड़ के दे दिए और उसके बाद इसमें हम दे इसको थोड़ा सा भूंज लेंगे तेज़पत्ता को। तो तेज़पत्ता मेरा भुंजा गया। उसके बाद इसमें हम दे देंगे गोटा जीरा और गोटा धनिया, इसको भी साथ में भूंज लेंगे।
देखिए मेरा भुंजा गया है गोटा सब। अभी इसको हम पीस लेंगे। ये भुंजा हुआ मसाला का सब्ज़ी ना अलग ही टेस्ट होता है, इसका स्वाद भी अलग होता है। देखिए इसको हम सूखा पीस लेंगे, सबको एक साथ मिला के इसको पीस लेंगे। तो पीसना मेरा हो गया है। आप लोग इसमें एक सूखी मिर्च भी दे सकते थे, मिर्च को भी साथ में एक साथ भूंज लेके उसके बाद पीस लेने से हो जाता। तो आप लोग अपना पसंद से तीखी दे दीजिए। तो मेरा मसाला पीसना हो गया। यहाँ पे देखिए मेरा सब्जी भी भुंजा गया, देखिए भुंजा भी गया है और कुक भी हो गया है। इसको अभी हम इसमें अभी हम पानी डाल देंगे कुक होने के लिए, और थोड़ा सा अच्छा से कुक करने के लिए इसमें हम पानी डालेंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। देखिए हम पानी डाल दे देंगे। पानी हम डाल दिए हैं। उसके बाद इसको ढक देंगे थोड़ा सा। इसको ढक के हम थोड़ा सा कुक करेंगे। तो देखिए ऐसे हुआ है। और थोड़ा सा इसमें हम ढक देंगे। थोड़ा देर बाद देखिए मेरा पानी तो थोड़ा सा सूख गया है। अभी इसको हम उतार लेंगे। इसको हम निकाल ले रहे हैं, इसे पानी पानी हम रखेंगे। आप लोग चाहे तो इसको सुखा भी सकते हैं, लेकिन हम पानी वाला ही मेरे को अच्छा लगता है। तो उसके बाद हम ले लिए हैं कढ़ाई में फिर से सरसों तेल। तेल मेरा गरम हो गया है, उसमें हम फोड़न में दे देंगे काला जीरा। देखिए काला जीरा, सौंफ और गोटा जीरा और जवान, ये सब हम फोड़न में दे देंगे। थोड़ा सा जब ये सब चटक जाएगा उसके बाद हम कटा हुआ प्याज दे देंगे, थोड़ा सा देंगे, ज़्यादा नहीं।
ये थोड़ा सा भूंज लेंगे प्याज को, सब कुछ को अच्छा से भूंज लेंगे। तो देखिए मेरा भूंजना हो गया है। अभी हम दे देंगे जो कुक करके सब्जी रखे थे सब, मतलब सब्जी जो कुक करके रखे थे वो सब हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए हम डाल दिए। ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी होता है और टेस्टी भी होता है और टेस्ट तो लगता ही है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हेल्दी भी बहुत है। तो उसके बाद हम दे देंगे जो भूंज के रखे थे मसाला, इसमें वही मसाला हम देंगे। एक्स्ट्रा कुछ मसाला इसमें हम यूज नहीं करेंगे। ये भूंजा हुआ मसाला का स्वाद अलग ही टेस्ट होता है, आप लोग ज़रूर ऐसे ट्राई कीजिए। उसके बाद बताइए मेरे को कमेंट करके कैसा बना है, खाने में कैसा है। बहुत टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा भी लगता है। तो आप लोग ज़रूर ज़रूर ऐसा ट्राई कीजिएगा कच्चे केले और पपीता के ये रेसिपी। बहुत ही दोनों दोनों सब्जी बहुत हेल्दी होता है और कम मसाला के साथ तो और हेल्दी बन जाता है। तो मेरा बन गया है। अभी ऐसे ही हम थोड़ा सा पानी पानी निकाल लिए हैं, ऐसे मेरे को अच्छा लगता है। देखिए देखने में कैसा लगा है, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप लोग भी ऐसे ही ट्राई कीजिएगा घर में और मेरे को बताइएगा।
आई होप कि मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए मेरा ये रेसिपी कैसा बना है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे न्यू कोई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।